2008 में भारती राष्ट्री कॉंग्रेस ने चीन की रूलिंग कमिनिस पार्टी से एक विशेश समझोता कर लिया था जो आजकल चर्चाओं पे हैं भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्रे अध्यक्ष जेपी नडड़ा ने इस पर सवाल खड़े किये हैं और उन्होंने कॉंग्रेस अध्यक्ष सुनिया गांधी और राहूल गांधी से जवाब तल्वी किये ये एक ऐसा समझोता था कि जिसको सुनकर सुप्रिम कोर्ट के जज़भी हैरत में हैं नमस्कार मैं तुर्णात और आप देख रहे हैं इरेडियो अंडिया का पिशेश कारिक्रम देशी पड़ता Communist Party of China और Congress Party के बीच हुए 2008 में इस समझोते की पीछे की असल कहानी के बारे में आज चर्चा करेंगे और इसके लावा आपको बताएंगे कि आखिर इस चर्चा को लेकर के इस मुद्दे को लेकर के भारती जंता पार्टी के पेट में इस वक्त मरोड क्यों उट रही है इस से पहले कि हम इस कारिकर में आगे बढ़ें एक नज़र डाल लेते हैं क्या था ये समझोता और इसके पीछे की असल कहानी क्या थी वरस्ट 2008 में ततकालीन सरकार में रहने के दौरान Congress Party ने चीन की सत्तरूड Communist Party of China से एक विशेश मेमरंडम of Understanding पर साइन किया था इस समझोते को सारुजलिक रूप से तो किसी को नहीं बताय गया लेकिन अंदर खाने इसका लाव शायद Congress अब भी ले रही है अगस्त 2008 में Congress अध्यक्ष सोनिया गांधी परिवार के साथ चीन गई थी इस MOU पर Congress के जनल सेकरेटरी राहूल गांधी, सोनिया गांधी और चीन के उपर राष्टपती से जिन पिंग के हस्ताक्षर है जिन में ये लिखा था कि दोनों पक्षंतर राष्ट्री चेतरी दिपक्षी मुद्धों पर विचार विमर्ष करते रहेंगे उस दोरान चीन के राष्टपती हुजिन ताओं थे और उनके एक भोज कारिकरम में कांग्रेस के अध्यक्ष वहां शामिल हुई थी अब भाजपा उसी MOU को लेकर हमलावर है भाजपा ध्यक्ष जेपी नडड़ा भाजपा परवक्ता संवित पात्रा ने एक शुर में कांग्रेस की मुख्या सोनिया गांधी और पूर महासची राहूल गांधी को जवाब देने की मांग की है भाजपा ध्यक्ष के अनुसार समझोते के बाद ही ततकालिन कॉंग्रेस के नेतुत वाली संयूक्त प्रगत्सील गठबंदल सरकार ने चीन के सामने हजारों किलोमेटर जमीन समर्पित कर दी जब दोकलम बिवाद हुआ तो राहूल गांधी भारत में चीनी राजदूस से मिलने भी गये थे ये बात उन्होंने चुपाने की कोशिश भी की थी भाजपा का कहना है कि अब जब चीन के साथ एक बार फिर से तनाओ है तो राहूल गांधी सेना का मनोवल गिरा रहे हैं भाजपा ध्यक्ष ने सवाल दागा है कि क्या ये समझाओते का ही असर है अब लगे हाथ ये भी जान लेते हैं कि 2008 में कॉंग्रेस पार्टी और क्मिनिस्ट पार्टी आफ चाइना की बीच हुए इस में मुरेंडब पर भारती जंता पार्टी के पेट में मरोड के उठ रही है नवंबर 2019 को लगबग ये सारी बाते हैं उन्होंने भारत की संसर लोकसभा में जीरो आर के दोरान कहीं थी जहां पे उन्होंने ये भी कहा था कि चीन ने भारत की 50 से 60 किलोमीटर भूमी को हजिया लिया है अब ये कोई मामूली आदमी नहीं है जो इस सब बाते कह रहा है दरसल राहूल गांधी ने इसी मुद्दे को पिछले दिनों प्रमुकता से उठाते हुए नरेंद्र मोदी को ये चेताओनी दी थी कि वो चीन के मुद्दे को बहुत प्रमुकता से नहीं उठा सकते उन्हें इतनी हिम्मत नहीं है बस फिर क्या था भारती जंता पार्टी के कागजी केड़ों ने पिछले दिनों के हुए समझोतों पर अपनी नजरें घुमाने शुरू करती इसके बाद 2008 में हुए इस समझोते की कौपी उनके हाथ लगी उन्होंने इस समझोते को जाण फुक कर एक नया कपड़ा पेनाया और इसको एक नय मुद्दे के रोप में दुबारा से देश के सामने रख दिया इसी समझोते को लेकर सुप्रिम कोर्ट में एक जनहीत याचका डाली गई जिसमें ये मांग की गई है कि कॉंग्रेस और चीन की सत्तारूड कम्मिनिस्ट पार्टी के बीच में 2008 में हुए इस कथित समझोते की NIA या फिर CBI से जाच कराई जाए लेकिन इस जनहीत याचका को स्विकार करने से सुप्रिम कोर्ट ने इंकार कर दिया याचका करता के वकील महस जेट मलानी ने कहा कि यह इस देश की एक पार्टी की दूसरे देश की लोती पार्टी के साथ ऐसा करार है जो राश्चिर सुरक्षा से जुड़ा हुआ है इस पर सुप्रिम कोर्ट ने समझोते पर हैरानी भी जताई कोर्ट ने कहा कि हमारे सीमी तन्भों में हमने ऐसा कभी नहीं सुना कि किसी राजनीतिक दल ने किसी दूसरे देश के साथ समझाता किया हो सुप्रिम कूर्ट की स्टिपड़ी को लेकर बिजेपी अधेक्ष ने कॉंग्रेस बर हमला बोलते हुए सुनिया गांधी और राहूल गांधी से जवाब सवाल किया है कुल मिला जिलाकर कॉंग्रेस की चीन से नजदी की कठी करा कॉंग्रेस के ही हिस्से में डाल दिया तो साथी मुझे अमीद है कि आज के इस देशी पड़ताल में हमारी इस प्रयास से आपको यह समझ में आ गया होगा कि 2008 में कॉंग्रेस और कम्मिनिस पार्टी अप चाइना के बीच किया गया यह मेमोरंडम आफ अंडिस्टेंडिंग क्या है और इसके पीछे की असली वज करें ताकि हमारी तमाम वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचती रहें इसके लाव आप हमारी वेब पोर्टल इरीडियोंडिया.com पर विजिट कर सकते हैं तमाम नेशनल और इंटरनेशनल जनकारियों के लिए बहुत-बहुत सुक्रिया नमस्कार